अक्सर हमारे साथ ऐसा होता है कि घर पर कोई सब्ज़ी नहीं होती है या हम वही सब्जियाँ खाकर बोर हो जाते हैं। तो आज मैं आपके लिए बहुत ही स्पेशल रेसिपी लेकर के आई हूँ जो कि डेफिनेटली आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो यहाँ पर मैंने लिए हैं दो बढ़िया पके हुए लाल लाल टमाटर। बस दो से ही मैं बनाने वाली हूँ और हमने यहाँ पर एक लहसुन की गांठ ले ली है। तो आधा लहसुन हमने निकाल लिया है, लगभग आधी गांठ ही है ये। और एक टुकड़ा हमें चाहिए होगा अदरक का, बस इतना सा टुकड़ा हमें लेना है। दो हमने हरी मिर्चें ले ली हैं और साथ में हमने थोड़ा सा हरा धनिया ले लिया है। तो चलिए चलते हैं इसे बनाने के प्रोसेस में। गैस पर हमने इस तरह से एक स्टैंड रख दिया है, इसमें हम रख देंगे दोनों ही टमाटर, साथ ही में हम रख देंगे लहसुन की गांठ और हरी मिर्च, दोनों ही मिर्च हम रख देंगे। तो इन तीनों चीज़ों को हम एक साथ ही भून लेते हैं। तो भूनने से इनका जो टेस्ट है ना बहुत बढ़िया हो जाता है। लहसुन जब भुन जाता है तो उसमें एक सौंधापन आ जाता है, मिर्च भुनेगी तो उसका भी फ्लेवर चेंज होगा और टमाटर भुने हुए बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो सभी को हम उलटते पलटते हुए मीडियम फ्लेम पर अच्छे से भून लेते हैं। तो बहुत टाइम नहीं लगता है, तीन चार मिनट में ही सभी चीज़ें भुन जाएंगी। तो आप देख सकते हैं सभी चीज़ें भुन चुकी हैं, तो सभी को ही हम अलग निकाल लेते हैं। निकालने के बाद अब हम बनाएंगे एक स्पेशल वाला मसाला जो आपकी रेसिपी में लगा देगा चार चांद। तो यहाँ पर हमने रखा है एक तड़का पैन, इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच जीरा, एक चम्मच डालेंगे साबुत धनिया के दाने और दोनों को ही हम बिल्कुल लो फ्लेम पर हल्का सा रोस्ट करेंगे। बहुत ज़्यादा रोस्ट नहीं करना है, बिल्कुल हल्का सा ही हमें रोस्ट करना है। तो आप देख सकते हैं दोनों चीज़ें ही हल्की सी भुन चुकी हैं। चुटकी भर हम इसमें हींग डालेंगे और हींग को भी हम इस तरह से रोस्ट कर लेते हैं। गैस को हम बंद कर देंगे। अब यहाँ पर जो टमाटर, मिर्च और लहसुन है ये ठंडे हो चुके हैं, तो इनको हम छील लेते हैं। तो इनका छिलका बहुत ही आसानी से निकल जाता है, बिल्कुल भी आपको दिक्कत नहीं होगी। तो इसी तरह से हम मिर्च को और टमाटर सभी चीज़ों को हम छील लेंगे। तो आप देख सकते हैं हमने लहसुन, मिर्च, टमाटर तीनों चीज़ें ही छील ली हैं और लहसुन और मिर्च को हम अलग निकाल लेते हैं। अब यहाँ पर हम एक जो अदरक कूटने वाला कुटना होता है उसको लेंगे और उसमें इस मसाले को हम अच्छे से कूट लेंगे। आप यहाँ पर सिलबट्टे का यूज़ भी कर सकते हैं। जब ये मसाला दरदरा हो जाएगा तब हम इसमें डालेंगे मिर्च और लहसुन और इनको भी हम अच्छे से क्रश कर लेंगे। तो हमें बहुत ज़्यादा बारीक नहीं पीसना है, केवल ये दरदरा टाइप का हो जाए इतना ही हमें इसको अच्छे से पीस लेना है। अब हमने जो टमाटर छील करके रखे हुए थे इनको हम एक बाउल में डालेंगे और इनको हम अच्छे से मैश कर लेंगे। आप मैशर की हेल्प भी ले सकते हैं या हाथों से भी मैश कर सकते हैं। तो हमने इनको अच्छे से मैश कर लिया है। थोड़ा सा हम इसमें पानी डाल देते हैं, बिल्कुल ज़रा सा, बहुत ज़्यादा नहीं डालना है। अब हमने जो अदरक बचा करके रखा हुआ था ना, इसको हमने बारीक काट लिया है। अदरक डालेंगे और जो मसाला कूटा है इस मसाले को हम डाल देंगे। साथ में हम स्वाद अनुसार नमक डाल देते हैं और थोड़ा सा ऊपर से कटा हुआ हरा धनिया डाल देते हैं। सभी चीज़ों को मिक्स कर देंगे। तैयार है हमारी टमाटर की बहुत ही चटपटी चटनी। आप इसे टमाटर का भरत भी बोल सकते हैं, जो भी बोलना चाहे, ये बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। शाम को अक्सर हमारे यहाँ खाना ना बन करके इस तरह से भरत बनाए जाते हैं, कभी टमाटर का तो कभी बैगन का। तो मैंने आपके साथ ये सिंपल सी रेसिपी शेयर की है, आप भी इसे ज़रूर बनाएं। इसमें रोटियां खा करके देखें, आपको भी बहुत अच्छा लगेगा।